हेलो फ्रेंट्स वेलकम बैक तो अबर चैनल पावर आफ इनर्स टीम में आपका स्वागत है और मैं हूं सर्वेश चलिए बढ़ते हैं वीडियो में आके आज हम इस कंपनी की बात करेंगे उसका नाम है आइसे लॉंबार जनरल इंसुरेंस कंपनी क्या करती है कि हम इसका बि वीडियो में इस कंपनी की बारे में डिसकस करने जा रहा हूं तो मेरी आपको कोई एडवाइज नहीं कि आप पर्टिकुलर उस कंपनी के खरीदें या बेचें आइसे लॉंबार की यहां पर वेबसाइट पर आया है तो दे आरिंदा जनरल इंसुरेंस जनरल इंसुरेंस हमारक दिन्सुरेंस से अलग रहता है कि we curf ellow जनरल इंसुरेंस करते हैं और यहां पर दिख रहा है मौटर इंसुरेंस करते हैं भी कंस्कार इंसुरेंस बाहिक इह और और health insurance का प्रड़क्त भी बेचते हैं तो health insurance में ये सारे प्रड़क्त आ रहा है health insurance I say Lombard complete health insurance इनका काफी लोग परी प्रड़क्त रहा है health booster personal protect और ये बाकी के health insurance के product है and so and travel insurance भी they are providing the travel insurance अगर आप by plane जा रहे हैं आप insurance कराना तो भो करा सकते हैं आप single trip करते हैं gold multi trip करा सकते है celebrate travel insurance भी करा सकते हैं business insurance in the sense of यह जब कोई loan देती हैं एक बैंके लोन देती हैं तो उनको insurance करने के लिए business insurance रहता है जिसमें fire insurance और यह बाकी insurance marine जो भी insurance रहते है business stock को या फिर उसको secure करने के लिए तो यह आपर business insurance रहते है अब आपको दो मिन्ट में समझाने कुछ करूँगा इंसुरेंस का मार्केट कितना आगे बढ़ने वाला है इंसुरेंस का मार्केट इंडिया अभी स्टार्ट हुआ है एक तरह से आप भी मान सकते हो कि जहां तक हम मोटर स्कूटर या कर कार की बात करते हैं तो इंडिया में हर एक हजार पर दो सो कार हैं लोग आपस यहीं बात करते हैं कि अगर हम यूएस की बात करते हैं तो वहां पर तक्रिवन एक हजार लोगों के पास नो सो से साड़े नो सो कार है तो इंडिया में जब यह कार बढ़ेंगी लोग वाँ कि बढ़ेंगी तो इनका इंसुरेंस बढ़ेगा हेल्थ इंसुरेंस पर दीदरी करके लोग आ रहे हैं उसमें इसलिए कि अगर उनको कुछ हो जाए या उनके कुछ सामान को भी लोग तो बढ़ेंगी जिसमें या क्रॉप इंसुरेंटों सेचिं आप जाते हैं लाव सब्सक्राइब यहां होते आजकी तारी को इन्फर्मेशन के करान कहीं उनका लॉस ना हो जाए तो इनके पास इन्सरेंश में और पर प्रजक्ट प्रडॉक्ट है और इन इन्सरेंश की फूचर में आप पर यह समेख लिए कि जमांड भढ़ती ही है कमनी होने वाली क्योंकि लोग समझ रहा है कि इंस्रेंस एक बहुत जरूरी चीज है तो लोग इंस्रेंस करा भी रहे है और मुझे लगता है कि इंस्रेंस का मार्केट अभी बहुत ऊपर जाना है तो इसलिए आई से लंवाट की जम बात करते हैं तो इट इज गूड कंपनी इंस् कंपनी है इंडिया की बन अब यूद्व रिडिंग कंपनी है और इट आफर से रेंज डाइवर्सिवाट रेंज अफ प्रड़क्ट सारे प्रड़क्ट यह ओफर करते हैं आपको जिस टाइप का इंस्रेंस कराना है त्यार्ट अवरे टाइप ऑफ इंसुरेंस पास जो क्ल पर्षेंट इन ही के पास रहते हैं, तो इन वह दिया गया कि 2022 एमटिने मेरे इन थे जैंसे सब्सक्राइब और यूवज़ूीड इसेशू ही तो मैं इसनेटे लिन्स टो पल यूण। जैये नहीं कोफेश्थ सब्सक्राइब यूज़े लोइन करेंगा तो कोई बिजनस बूठ ब्लूंच'S ब्लिए लूठ आइंग प्रदक्ट पर इंगा health insurance भी कर देते हैं तो they have all the product with their own house अगर हम market share की बात करते हैं तो 31 माज 2022 में company के पास 8.1 share of the general insurance industries का है और the company is the largest private sector non-life insurance in the country यह भी बहुत अच्छी बात है company largest है और private sector company जो non-life insurance कर रही है इस second largest in the general insurance sector दूसरी company है और यह वाइब कंपनी है था सिग्निफिकेंट मार्केट शेर वारियस commercial lines अज़े फायर तेरा पर्शंट इंजिरिंग से फंद्रा पर्शंट और मारीन कार्गो से 18 पर्शंट अधर लाइबलिटी से फंद्रा पर्शंट रिवेंट्टू चैनल से वह एंडिवेंट एंडिवेंट वाइजेंट अदर पर्शंट मेंट कंपनी के पास चैनल से इनकी खुद की से पर दिजिटल चैनल से भी इंस्रेंस हो रहे हैं नेटरर्क लिखा है यहां पर पांच से अनके पास और आठासी और पांच सो इंडियोगी ऐशन्ट्स की और इट्स पार्टनर नेटवर्क इंक्लूट कर ग्यारा या 200 इनके पास यह है और च्छेहां या साथ सो इनके पास हो स्विटल आप फोकस क्या दिया गया है वो मैं बढ़ाता हूँ, the company focuses on expanding the operation across the distribution, digital technology and claim service to meet this objective, the company intends to make additional investment range of 100 crore and 150 crore to upcoming financial, मतलब company को ये सब चीज़े बढ़ाने के लिए, company न अच्छागासा capital पार कर रखा है, इतला से सोच रखा है कि विए 100-100 crore रुपे इसमें खर्च करेंगे, जहाँ पर मार्केट कैप उसकी अठ्ठावने राट सो निन्जानवे करोण है और करेंट प्राइज स्टॉक की बारा सो रुपे चल लही है और इस्टॉक का लो और हाई 52 वी का 1466 और 1071 रुपे गया है, इस्टॉक का पी 36.7 है और इंडेस्टीज का पी 77 है, तो यू कें आरोई 15.1 है, फेस वैली स्टॉक की 10 रुपीस है, पर मोटर की होल्टिंग बहुत अच्छी है, 48 परसेंट प्रॉफिट ग्रोज भी 23 परसेंट से ग्रोव हो रहा है और नंबर ऑफ एक सिर्फ 45.5 करोड है और प्रॉफिट आप्टर टेक्स 1605 करोड पे आया है, मार्केट क अब तीन साल पहले 46,944 करोड की युगा करती थी और इंडस्टी का पी मैंने आपको बताया 77.8 है और पेग रेशियो 2.93 और इस्टॉक का जो अल्टाम हाई गया है वो 1675 रुपय गया है और अभी कोडिंग कर रहा है तक्वीम 1200 रुपय गया साबसे बात करेंगे तो दिस संबर 2022 के भी इसके रजल्ट आ चुके है और आज थोड़े रजल्ट थोड़े कम इनको दिख रहा है कम आये इसलिए थोड़ा CRP प्ताई भी हुई है वट इस इस तोड़े इस इस टॉक दो जार उनीस से अठ्था सो त्रानवे करोड की जो सेल्स हुई थी उसमें को 294 करो एक लग कारा है और नेट प्रोफित की थोंगा कम आया है बाट इस बार कि अपर यह बाट करेंगो तो फाइनेंसिल इंके अच्छे है एंप्रूप क्लिम थोड़े कम आ जाते हैं इसलिए इनके उपरेटिंग प्रॉफिट मार्जन कम हो जाते हैं यह सब चलता रहता है इट इस जब पार्ट ऑप बिजनिस थोड़ा बहुत जब फ्लेक्चरल होदा तो इस जब मौका टू बाय स्टॉक यह खरीदने का टाइम होता है कि यहां सब्सक्राइब और अगर पिछले तीन साल में घुरुक करें तो नेट प्रॉफिट तकरीवन साट करोड के आसपास इंक्रीज होगा अगर वागी इनके फाइनेंशेट अभी थोड़ा सा नेट प्रॉपेटिंग प्रॉपेट मार्जन में दवाव है यह नेट अब्री वाज इन लॉस एटी करोड फिर दो याज बारा में भी लॉस मेरे 416 करोड और तब से इन लोट के नहीं देखा पीछे मुड़के नहीं देखा और ट्रेलिंग ट्रेलिंग मन्त में तक्रीवें दिखता हुआ नजर आ रहा है आपको क्योंकि सेल 17 करोड की दिख रही है और यहीं इनके पास तक्रीबन जो नेट प्रॉपिट है ना वो 1605 करोड का आता हुआ दिख रहा है सो इन इस कंपनी केidentsल काफ़ी अल्ड ट्रेक्टिंभ वों नेट शेल की बढ़ती हुए नजर में आ रहा हो और सबसे प्लस बाहते कि नेट प्रॉपिट हाईएस हले वर सो उह प्रॉपिशन कीट जो यह हुश्य ह्माडा में जो नेगेंएट 53.652.68 की लिए पिएस जन्रेट होती हुई नजर आ रही है अब हम बात करेंगे यह एक भांडिंग देखेंगे ना तो सेवंटीं पर्जेंट फिप्टीं पर्जेंट तो सेंट परसेंट और तेलिंग तो यह अच्छे है रिटन आफ एक्टी की अगर बात करेंगे तो return of equity 10 year में 19% 18% 19% 15% तो यह कुछ point थे balance sheet की बात करेंगे तो share capital company के पास 491 करोड का share capital है और reserve एक 1126 करोड से बढ़ते बढ़ते 9595 करोड का इनके पास खुद का पैसा है रिजर्ब है borrowing as such इन्होंने काफी कम की एगर मार्च 222 से मार्च दिसंबत 2022 में देखेंगे तकरीवन इन्होंने 9 मन्त में आप देखें कितना इन्होंने कुरा मतलब में 215 करोड के 220 करोड इन्होंने borrowing कम कर दी this is a great point company this company in 220 करोड का इनका बॉरिंग कम कर दी है इसलिए इनके कही न कहीं न कहीं इनी सब चीजों के प्रेसर पड़ता है company के पास जब रेटन लोन को ज्यादा रिपे करते हैं तो इनके मार्जन कम हो जाते है पर यह पॉइंट आदम कहीं दिखता ही नहीं है जैसे आप अगर देखेंगे कमपनी के जो quarterly जो sales हुई है उसमें net profit थोड़ा सा कम आया बट क्यों आया पता ही नहीं तो यह आपर देखना पड़ता है हमको कहीं न गई कि company आखित कर क्या रही company के पास जिस company के पास उसमें 220 क्रोड का आपका लोन रिपे कर दिया है तो वह company के financial अच्छे नहीं है वह company के financial definitely अच्छे है company अपने आपको सोच रही है कि साइध मार्च में यह zero हो जाए बोरिंग में तो यह आपका फ्री कंपनी हो जाएगी 220 क्रोड का debt कम कर दिया है वह पैसा कहा से आया वह कहीं और से नहीं आया company के प माया तो बस डाउन हो गया ऐसा नहीं है यह सब पाइंट देखने पड़ते हैं फिक सट देखेंगे तो थीन सो पैंसट करोड से फिक सट बढ़ते बढ़ते पांस से क्यावन करोड की हो गई capital work in progress में अभी कुछ नहीं है तो that is enough that is good और companies always in cash operating profits से plus में because service industry जाए है so it is also good promoter की अच्छी गासी holding है 48.20 sorry 48.02 FIG भी अच्छी holding है 24.07 और DI की भी अच्छी गासी holding है 15.89 थोड़ा बात government के पास भी यह 0.09 पॉब्लिक के पास 11.92 है और वो भी हम 3.73.71 घटा दे आते तो तक्रीब 7% के पास पास पॉब्लिक के पास ज्यादा शेर नहीं है इस company के financial काफी attractive है मुझे अच्छे लगते है यह से one of the important figure यह जिस कंपनी है 220 करोड का रिज अब हम देखेंगे चार्ट पेटन तो चार्ट में ऐसा क्या नजर आता है कब इस टॉक में यहां से थोड़ा सा मूब बनाने की कोशिस की यहां से डवलू पैटन बनाता एक जो जहां से टेक आउट टेक आउफ हुआ फिर यहां पर भी डवलू पैटन बनाया और जहां ब काफी अच्छे रेजल्ट आये पर दिखने में निगेटिव दिख रहे हैं तो इसलिए कंपनी का आज सेर काफी कुछ गिर गया बाकि डवलू पैटन बना अच्छा पैटन बना था मुझे ऐसा लग रहा था कि यहां से उपर जाएगा बट अभी नहीं जाएगा बट देखेंगे तो एक चार्ट यहां से भी नजर आता हुआ दिख रहा है एक चार्ट पैटन यहां पर नजर आता हुआ दिख रहा है जैसे इस स्टॉक ने यहां पर एक कप बनाया फिर कप के साथ यह हैंडल बनाया और यहां से ब्रेक आउट हो गया पर ओबर ऑल मार्केट तो इस तोग का प्राइज फिर नीचे चलागे और अगर हम देखेंगे ना तो एक यूँँ पैटन बन रहा है वो यह भी बन रहा है बन रहा था कि एक आप से एक आप की समय लीजे एक डवल बन गया यह कब डवल हैंडल पैटन तो जब यह पैटन मुझे ऐसा लग रहा है यह कब बना फिर यह और हैंडल बन गया और अभी फटोड़ा से रिजल्ट के करण गिर गया पट डाइड ओन तिंक्स हो कि यह सब चीज नीचे र स्टॉक टेट कर रहा है उस रेट से हम देखें मूब करता बन सकता है प्रजेंट प्राइड परसेंड का यह अच्छा खासा मूब नजर आता हुआ दिख जा दिख रहा है और I don't think so कि एक साल में नहीं आया एक साल में जाएगा एक साल में नहीं आया तो दो साल में सब्सक्राइब करते हैं तो में आपसे रिक्वेस्ट प्लीज सब्सक्राइब चैनल so that मुझे भी यह काफी मोटिवेट करती है और I can make the good good video also in future thank you for watching, bye bye